हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें और नए अपडेट्स सबसे पहले पाने के लिए इस बेल बटन को दबाना न भूलें।
आप देख रहे हैं परम पूज्य श्री गुरु जी नवीन कुमार मिश्रा जी को।
बोलिए राजा रामचंद्र की, बोलिए बलवंत हनुमंत लाल की जय। महावीरा कैसेट के सुनने वाले समस्त श्रोता बंधुओं, अब हम आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहे हैं संपूर्ण राधेश्याम रामायण का भाग चार, और इसमें हम महाराज दशरथ जी के यहाँ विश्वामित्र मुनि आते हैं और प्रभु राम लक्ष्मण को मांग कर ले जाते हैं, यज्ञ करवाते हैं। उसके पश्चात महाराज जनक जी के यहाँ मेहमान बनकर पहुँचते हैं। ये कथा हम आपको दर्शाने का प्रयास कर रहे हैं और इसमें मजीरे पर हमारा सहयोग दे रहे हैं हमारे भैया हिमांशु शुक्ला, और हारमोनियम पर हमारा साथ दे रहे हैं आशु त्रिपाठी खुटार निवासी, और तबले पर हमारा सहयोग दे रहे हैं हमारे बाल कलाकार दीपक गुप्ता खुटार निवासी। तो चलते हैं संपूर्ण राधेश्याम रामायण के भाग चार की तरफ, महावीरा कैसेट पलिया कला के सौजन्य से। जिस दिन से प्रकटे अवध अवध राम सच्चिदानंद, तब से दिन दूना बढ़ा घर घर में आनंद। अब आगे जैसा हुआ सुनिए वही चरित्र, दशरथ के दरबार में आए विश्वामित्र। कैलाश पर्वत पर भगवान भोलेनाथ जी माता गौरा को भगवान राम का चरित्र सुना रहे हैं और यहाँ महावीरा कैसेट के माध्यम से श्रोता बंधुओं हम कथा का भाग चार आपको सुनाने का प्रयास कर रहे हैं। बोले राजन ध्यान दे, सुन कछु मेरा हाल, ऋषियों की रक्षा सदा करते हैं भूपाल।
बहुत दिनों से भगवान राम लक्ष्मण शत्रुघ्न चारों भैया अपने पिता के राजकाज में हाथ बटा रहे हैं और महाराज दशरथ का राज्यपाट चल रहा है। और इधर एक दिन मुनियों में महामुनि विश्वामित्र जी का आगमन महाराज दशरथ जी के राज्य में होता है। और जब महाराज दशरथ जी ने सुना कि हमारे राज्य में हमारे राजमहल के दरवाजे पर मुनि विश्वामित्र आए हैं, तो क्या हुआ? बाबा तुलसीदास जी भी लिख रहे हैं क्या? अरे मुनि आगमन सुना जब राजा, एहे मुनि आगमन सुना जब राजा, मुनि आगमन सुना जब राजा, लिन मिलन गयउले विप्र समाजा। अरे मुनि विश्वामित्र का स्वागत चंदन वंदन अभिनंदन करते हैं महाराज दशरथ और ला करके उनको ऊंचे सिंहासन पर बैठालते हैं और कहा, महाराज अहो भाग्य हमारे कि आपके चरण हमारे दरबार में पड़ गए। महाराज जी बताइए आप कैसे आ गए, क्या कहते हैं महाराज दशरथ जी से विश्वामित्र मुनि कि राजन मैं तुम्हारे पास क्यों आया हूं? मैं यज्ञ जिस समय करता हूं दुख मुझको निश्चर देते हैं। पूजा सामग्री हवन कुंड सब नष्ट भ्रष्ट कर देते हैं। याज्ञिक उनसे यदि युद्ध करें तो यज्ञ कार्य सब खंडित है। फिर धनुआ लेना लड़ूंगा मैं, मैं भी प्रण मेरा निश्चित है। यह असुरों के अत्याचारों से अकुलाया हूं, घबराया हूं।
रक्षा सहायता दो चीजें तुझसे लेने को आया हूं। तू अपने पुत्र राम लक्ष्मण, तू अपने पुत्र राम लक्ष्मण दे सौंप मुझे कुछ दिवसों को। यह इसमें है तुझको पुण्य सुयस कल्याण हर्ष उन दोनों को। ए राजन, जानता है मैं तेरे पास क्यों आया हूं? राक्षस लोग मुझको यज्ञ नहीं करने देते हैं, यज्ञ नहीं करने देते हैं, हैं? इसलिए मैं तेरे पास कुछ मदद मांगने आया हूं, और कुछ नहीं चाहिए। तेरे पुत्र राम और लक्ष्मण को मांगने आया हूं, मुझे राम और लक्ष्मण दे दे। अनुज समेत देव रघुनाथ और निश्चर बद हम होब सनाथ। जिस समय राम का नाम सुना महाराज दशरथ जी ने अपार दुख हो गया, अपार चरणों में मस्तक झुका दिया। ये महाराज कहो तो मैं स्वयं समस्त अयोध्या की सेना लेकर आपका यज्ञ संपन्न कराने के लिए चल सकता हूं, लेकिन महाराज सब कुछ मांग लो, लेकिन मेरे प्राणों से प्यारे मेरे पुत्रों को मत मांगो। जानते हो क्यों? राम में तो मेरे प्राण बसते हैं, प्राण। अगर मांगना है तो और कुछ मांगो, अगर मांगना है और कुछ मांगो। ए मुनिवर, मगर मेरे मगर मेरे नैनों के तारे न मांगो।
हो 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 कहो तो लदा दूं मैं खचड़ों में हीरे, खचड़ों घोड़ों पर खच्चरों पर जितने हीरे मोती जवाहरात चाहिए महाराज ले जाओ। कहो तो लदा दूं मैं खचड़ों में हीरे, मगर मेरे नैनों के तारे न मांगो। अगर मांगना है तो और कुछ मांगो, अगर मांगना है तो और कुछ मांगो, मगर मेरे नैनों के तारे न मांगो। ए भैया, दशरथ जी अपार व्याकुल हो जाते हैं। महाराज हे मुनिवर, दोनों बालक हैं, भोले भाले नादान निरे, रण विद्या नहीं जानते हैं, लड़ने में अभी अजान निरे। लो राज ताज संपत सेना, ये सब देना दुश्वार नहीं, आज्ञा हो तो मैं चला चलूं, इसमें भी कुछ इनकार नहीं। महाराज सारी संपत्ति ले लो, सारा राजपाट ले लो, अगर आप कहो तो हम भी आपके साथ चल सकते हैं, लेकिन स्वामी ये राम और लक्ष्मण ये तो मेरे प्राणों के प्यारे हैं। वैसे तो चारों ही मेरी बूढ़ी आंखों के तारे हैं, लेकिन राम और लक्ष्मण दोनों प्राणों से भी प्यारे हैं। फिर सदा फिर राम सदा सुखधाम मेरा, कब उसका विरह गंवारा है। सब घर का वही चांदनी है, जीवन भी वही हमारा है।
जब ये शब्दों का प्रयोग किया, मोह और ममता राम के प्रति दिखाई, विश्वामित्र मुनि के नेत्र भैया लाल हो जाते हैं, आंखों में लालिमा आ जाती है। अरे गादि सुवन के हो गए रक्त वर्ण कुछ नयन, गादि सुवन के हो गए रक्त वर्ण कुछ नयन, कहे कड़क कर नृपति ने इस प्रकार अब बैठ। टाल टूल अच्छी नहीं इस अवसर नरनाथ, टाल टूल अच्छी नहीं इस अवसर नरनाथ, और या तो साफ जवाब दे या कर दे मेरे हाथ। ए राजन, आज इतना बड़ा ज्ञानी राजा होकर और आज मोह और ममता की बातें करता है, मुझको इनकार करता है। टाल मटूली अच्छी नहीं, या तो राम लक्ष्मण मुझको दे, अन्यथा साफ मना कर दे। सुन राजन, दशरथ तुझ जैसे ज्ञानी को इतनी बच्चों की ममता है, दशरथ तुझ जैसे ज्ञानी को, जय हो, इतनी बच्चों की ममता है। ए, जा चुकी जवानी दीवानी, जा चुकी दीवानी दीवानी, फिर माया में तू भ्रमता है। आज यदि आज विष्णु से कहता मैं, चल देते छोड़ गरुण वाहन।
अरे भगवान विष्णु से भी मांगता तो अपना गरुड़ का वाहन छोड़कर भाग चलते मेरे पीछे। ए! शंकर से विनती करता जो हिल जाता भी उनका आसन। अरे मांगी जो तुझसे अरे ये भिक्षा, इसलिए मुझे संताप हुआ, दुख हुआ मुझे भी, मुझको भी इस पुण्य कार्य में पाप हुआ। अरे भैया, जब विश्वामित्र क्रोध में आकर महाराज दशरथ से इन शब्दों का प्रयोग करते हैं, वशिष्ठ जी ने सोचा मुनि विश्वामित्र नाराज हो गए तो बड़ी गड़बड़ हो जाएगी। देखा जभी वशिष्ठ ने ऋषि को है संताप, नृप को समझाने लगे राजन छोड़ प्रलाप। तुझे नहीं मालूम ये योगी राज कहाते हैं, तू इनसे कुछ संकोच न कर। ओहो! ये योगी राज कहाते हैं, तू इनसे कुछ संकोच न कर। और ये बड़े विचारशील मुनि हैं, तू किसी बात का सोच न कर। आह! ये तेरे युगल कुमारों को रण विद्या धर्म सिखाएंगे।
फर चंद दुचंद्र वहां होकर आनंद सहित घर आएंगे। ए भैया, दशरथ बोले अब मुझे, अरे दशरथ बोले अब मुझे, महावीरा कैसेट के सुनने वाले श्रोता बंधुओं, दशरथ बोले अब मुझे नहीं सोच संताप, दोनों पुत्रों के हुए संरक्षक मुनि आप। इतना कह भरी सभा ही में तत्काल बुलाए राम लखन। इतना कह भरी सभा ही में तत्काल बुलाए राम लखन, और चरणों में गाधि तनय जी के सानंद गिराए राम लखन। जय हो। ए, ए मुनिवर, लो हाथ में इनका हाथ नाथ, ये दोनों भोले भाले हैं। जय हो। लो हाथ में इनका हाथ नाथ, ये दोनों भोले भाले हैं। ये फिकरा याद रहे भगवन, दोनों नाजों के अब पाले हैं। आज मुनि विश्वामित्र के हाथों में प्रभु राम और लक्ष्मण का हाथ पकड़ा दिया, और राम और लक्ष्मण से गुरु विश्वामित्र जी क्या कहते हैं श्रोता बंधुओं, पुत्रो जाओ, आज से तुम हमारे नहीं हो, हम तुमको गुरु विश्वामित्र जी के हाथों में सौंप रहे हैं। और बेटा हमारी एक बात ध्यान रखना, क्या? अरे बेटा जाओ गुरु के साथ, सेवा में नित रहियो रे।
सेवा में नित रहियो रे, सेवा में नित रहियो रे। दीपक भैया, बेटा जाओ गुरु के साथ, सेवा में नित रहियो रे। ए ए बेटा, जो खिलावे खाइयो, जो पिलावे पीजियो। जय हो। जो खिलावे खाइयो, जो पिलावे पीजियो। बेटा जाओ मुनि के साथ, सेवा में नित रहियो रे। वाह, आज हमारे प्रभु राम अपने छोटे भैया लक्ष्मण के समेत श्रोता बंधुओं आज चल देते हैं कहां? मुनि विश्वामित्र का यज्ञ संपन्न कराने। आज जब पहुंच गए, रात्रि में विश्राम किया और सुबह क्या लिखते हैं हमारे बाबा तुलसीदास जी, प्रात कहा मुनि सन रघुराई, प्रात कहा मुनि सन रघुराई, निर्भय यज्ञ करहु तुम जाई। अरे भैया, प्रभु राम और लक्ष्मण ने कहा जाओ गुरुवर, आप अपना यज्ञ संपन्न कराइए करिए और हम यहां पहरा देने के लिए दोनों भैया तैयार हैं। आज प्रभु राम और लक्ष्मण धनुष पर बाण चढ़ाकर बिल्कुल तैनात खड़े हैं। जिस समय कोई निशाचर आएगा और यज्ञ को विध्वंस करने का प्रयास करेगा, हम उसका वध करेंगे। आरंभ यज्ञ का होते ही असुरों का मंडल आ पहुंचा।
शुभ अनुष्ठान में विष्णु रूप निष्ठुर निश्चर दल आ पहुंचा। जब दोनों विजयी सिंहों का जब दोनों विजयी सिंहों का ये अवसर पहला अवसर हो, धर्म स्थापन करेंगे या ऐसा विश्वास न क्यों कर हो। क्षण में सुबाहु रजनी चर को अर्पण कर दिया अग्निसर के, मारीच नीच को उड़ा दिया सौ योजन पार समुंदर के। बनवा बन गया स्वर्ण कानन, कांटों से खाली चमन हुआ। हे राजकुमारो सुखी रहो, ऋषि के मुख से ये वचन हुआ। आज मारीच सुबाहु इत्यादि सबका वध करके मारीच को उड़ा दिया, ताड़िका का वध करके निर्विघ्न यज्ञ संपन्न कराया। महाराज विश्वामित्र आज बड़े आनंद के साथ राम को आशीर्वाद देते हैं। अगले दिन मुनि को मिला ये सुंदर संदेश, और धनुष महोत्सव के लिए बुला रहे मिथिलेश। समाचार सुनकर लगे चलने जब मुनिनाथ, प्रेम विवश चलते समय लिया इन्हें भी साथ। विश्वामित्र मुनि महाराज जनक जी के यहाँ पर धनुष यज्ञ हो रहा है, आज वहां से निमंत्रण आया है, जा रहे हैं और साथ में भैया राम और लक्ष्मण को भी प्रेम वश लिए जा रहे हैं। चले जा रहे हैं, चले जा रहे हैं। चलते चलते जानते हो क्या हुआ? चलते चलते वो जगह मिली, छाया न जहां दिखलाती थी।
चलते चलते वो जगह मिली, छाया न जहां दिखलाती थी, जिस ओर नेत्र दौड़ाते थे मरुभूमि दृष्टि में आती थी। थी पड़ी एक पाषाण मूर्ति, चारों दिश जिसके कोहरा है। मुस्का कर पूछा रघुबर ने, गुरुवर ये अचरज कैसा है? ए, भगवान राम ने कहा, गुरुवर ये पत्थर की शिला कौन है? यहां उजड़ क्यों लग रहा है? फिर कहा, कभी तो गौतम तिय, अब शिला श्राप की मारी है। अरे ये पत्थर की शिला गौतम की नारी है, श्राप की मारी है, श्राप की मारी है। सबको उपराम हुई ये आकांक्षा एक तुम्हारी है। हे राम, इस पाप प्रपीड़ित पथरी को पद रज का चेतन चूरन दो, ये पतिता है पावन पद दो, ये पतिता है पावन पद दो, जीवन मृत को सजीवन दो।
छुआ चरण से शिला को राघव ने तत्काल, पद रज लगते ही हुई गौतम नारी निहाल। सियापति रामचंद्र की। चरणों की धूल को लगते ही भगवान ने जैसे चरण स्पर्श किया, गौतम की नारी अहिल्या सुंदर स्वरूप धारण करके भगवान चरणों के चित्त में भैया ध्यान करते हुए परमपिता परमात्मा के परम धाम को प्राप्त हुई। और इधर भैया गंगा जी का स्नान करते हुए अपने पुरखों को जलदान देते हुए प्रभु राम कुछ दिन चलते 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 आज कहाँ आ गए? जनकपुरी के अंदर आ गए, जहां पर महाराज जनक का निवास है। और जानते हो भैया, भारत में तमाम राजा थे, तमाम राजा, लेकिन उन राजाओं में सबसे शिरोमणि राजा है महाराज जनक। इनका नाम है विदेह। ये कभी कभी प्रभु के भक्ति में इतना लीन हो जाते थे कि ये बेसुध होकर के गिर पड़ते थे, तभी लोग इनको विदेह के नाम से जानते थे। आज जब विश्वामित्र का आगमन हुआ और महाराज जनक जी ने सुना तो दौड़े दौड़े गए। महाराज जनक जी आज विश्वामित्र मुनि को लाते हैं और उनके चरणों को भैया स्पर्श करके धोते हैं, उनका षोडश प्रकार से पूजन करके और आज ऊंचा सिंहासन देते हैं। लेकिन आज जिस समय राम और लक्ष्मण की तरफ उनके नेत्र जाते हैं तो मन उनकी तरफ खींचने लगता है। बोले मेरे देश के धन्य भाग्य हैं आज, हूं कृतार्थ दर्शन मिले आए श्री मुनिराज। धन्य है मेरा भाग्य, धन्य है, धन्य हो गया प्रभु, आज मैं धन्य हो गया। लेकिन बार बार महाराज जनक की आंखें राम की तरफ चली जाती है। कितने सुंदर बालक हैं, कितने सुंदर। ये प्रभु, कहीं अगर ये बालक भैया धनुष को तोड़ देते तो इनसे सुयोग्य वर मेरी बेटी के लिए कोई नहीं है। लेकिन मन में सोचा ये तो तपस्वी भेष में है, मैं अपनी बेटी की शादी किसी फकीर के साथ नहीं कर सकता, तो ये पता लगा लूं कि ये कौन है। तो कहा ये महाराज, ये दोनों बालक कौन हैं? आज महाराज जनक जी समझ जब कहते हैं तो विश्वामित्र उनके मन का हाल समझ जाते हैं। तो कहते हैं क्या जानना चाहते हो जनक ये कौन है? राम लखन दशरथ के जाए, राम लखन दशरथ के जाए, राम लखन दशरथ के जाए। शंका ना करो, ममहित लागी नरेश पठाए। ये महाराज ये दोनों बालक कौन हैं? कहा मत घबराओ राजन, मैं तुम्हारे मन का भाव समझ रहा हूं। क्या जानना चाहते हो? ये दोनों बालक राजकुमार हैं या नहीं हैं? तो सुनो, दोनों हैं पुत्र अवध नृप के, नाम राम लक्ष्मण इनका। आ, दोनों हैं पुत्र अवध नृप के, है नाम राम लक्ष्मण इनका। ये बलि गुणी, ये बलि गुणी उत्साही है, किस विधि से हो वर्णन इनका। अरे निर्विघ्न कराया यज्ञ कार्य, इन्होंने मेरा यज्ञ कार्य निर्विघ्न संपन्न कराया, निर्विघ्न कराया यज्ञ कार्य, निश्चर समूह संघारा है। ए गौतम की नारी अहिल्या का, गौतम की नारी अहिल्या का पद रज से साप निवारा है।
ए, अब धनुष महोत्सव के कारण या दोनों भाई आए हैं। राजन तेरे आनंद हेतु, राजन तेरे आनंद हेतु हम इन्हें साथ में लाए हैं। हे राजन, दुनिया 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 दर्शन का मेला है। अरे मन, ये दो दिन का मेला रहेगा, कायम ना जग का जमेला रहेगा। ये महाराज जनक, दुनिया दर्शन का मेला है। अरे जितना अच्छा हो अच्छा है, ये आगे तो वाही होना है, आगे तो वाही होना है, जो कुछ विधना ने लिखा है। ये सुनकर मिथिलेश ने किया पूर्ण सम्मान और दिया ठहरने के लिए सुंदर सुखद स्थान। महाराज जनक जी ने राम और लक्ष्मण गुरु विश्वामित्र को सुंदर स्थान दिया रात्रि विश्राम के लिए। राम लक्ष्मण भैया गुरु विश्वामित्र के साथ सो जाते हैं और यहीं पर महावीरा कैसेट के द्वारा संपूर्ण राधेश्याम रामायण का भाग चार का समापन हो रहा है। श्रोताओं, इससे आगे की कथा आपको संपूर्ण राधेश्याम रामायण भाग पांच में महावीरा कैसेट के द्वारा प्राप्त होगी। आपको ये हमारा कार्यक्रम कैसा लग रहा है इसका सुझाव आप जरूर देंगे और भैया हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, आपके सब्सक्राइब करने से हमारा हौसला बुलंद होता है और हम और अच्छी अच्छी चीजें आपके सामने लाने का प्रयास करते हैं। बोलिए सियापति रामचंद्र की, बलवंत हनुमंत लाल।